बहुत सारे कमेंट्स, बहुत सारे डीएम, बहुत सारी मेल, मैम मोल्स का ट्रीटमेंट बताइए, प्लीज़ मोल्स का ट्रीटमेंट बताइए। Hello everyone, welcome to Upasana Ki Duniya. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ सब बहुत अच्छे हैं, सबकी लाइफ बहुत अमेजिंग चल रही है। मोल्स के ट्रीटमेंट को लेके यार बहुत सारी क्वेरीज है, बहुत सारी। देखिए पहली बात तो मोल्स को अगर परमानेंट आपको सॉल्यूशन चाहिए तो लेज़र भी नहीं है, क्योंकि जो कुदरत की देन है या पित्त की वृद्धि की वजह से जो मोल्स बनते हैं उसे आप परमानेंटली ख़त्म नहीं कर सकते, लेकिन कोशिश कर सकते हैं और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। तो सबसे पहले इसके लिए मूल मंत्र है जो आयुर्वेद में बताया गया है, सम दोषा सम अग्नि सम धातु मलक्रिय प्रसन्न आत्मेन्द्रिय च इत्यभिधीयते। यानी कि आपके शरीर में तीनों दोष सम अवस्था में हैं, मल की प्रक्रिया अच्छी हो रही है, सातों धातुएं हैं, आपका मन प्रसन्न है, इंद्रियां प्रसन्न हैं, तो आप पूरी तरह से तंदुरुस्त हैं, फिट हैं। तो सबसे पहले आपको पित्त शामक यानी कि जो पित्त को बढ़ाती हैं चीजें, उन चीजों का त्याग करना होगा। अगर अचानक से आपके चेहरे पे बहुत सारे तिल होना स्टार्ट हो गए हैं, बहुत सारी बच्चियां ऐसी हैं जिनके चेहरे पे अचानक से इतने इतने गाल भर जाते हैं, यानी कि खट्टी चीजें, बहुत ज्यादा तीखी चीजें, ऐसे पदार्थों का सेवन नहीं करना है। बहुत ज्यादा तला भुना खाना, भूख नहीं है फिर भी आप खाना खा रहे हो जबरदस्ती। जितनी आपके शरीर की क्षमता है, आयुर्वेद में हमेशा बताया गया है, जितनी आपके शरीर की क्षमता या जितनी आपको भूख है उसके शरीर एक हिस्सा हमेशा कम खाएं, ठीक है। खाने के तुरंत बाद पानी नहीं पीना है, अग्नि को मंद नहीं करना है। और सबसे उच्च और रामबाण उपाय है, खाना खाने के बाद 100 कदम जरूर चलें, जो आपकी अग्नि को प्रदीप्त करके पाचन प्रणाली यानी कि पाचन की जो प्रणाली है या क्रिया है उसे फास्ट करता है। अब बहुत सिंपल सा उपाय है, मैंने एक बार पहले भी इसके बारे में जिक्र किया था, आज मैं आपको दो उपाय बताने वाली हूँ। जिन भी लोगों के चेहरे पे तिल हैं, जैसे मेरे यहाँ पे तिल है बट मेरे को कभी इससे कोई इश्यू नहीं हो, तो मैंने कभी रेमेडी भी, मैं आपको बताऊँ, मैंने कभी ट्राई नहीं की है, ठीक है, क्योंकि मुझे इश्यू नहीं है। लेकिन जो लोग परेशान हैं क्योंकि बहुत लॉन्ग टर्म रेमेडी है, टाइम टेकिंग प्रोसेस है, आपको क्या करना है, कैस्टर ऑयल लेना है। कैस्टर यानी कि एरंड का तेल। एरंड का तेल लेके जो टूथपिक होती है ना, जिससे आप दांत साफ करते हैं, उस टूथपिक पे उस तेल को लगाना है और जहां भी आपके तिल है उस तिल के ऊपर आपको लगाना है, जैसे कि यहाँ, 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 जहां भी आपको mole है, ठीक है, उस पे आप उसे लगा के हल्का सा 10 सेकंड के लिए स्टिक से ऐसे ही हिलाइए और छोड़ दीजिए। ऐसा नहीं कि कहीं और लग जाएगा तो कहीं जलन होगी, नहीं, कुछ भी नहीं, साइड में भी लग जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आपको दिन में 4 से 5 बार तिल के ऊपर इसे लगाना है और लगभग 2 से 3 महीने, जब तक कि वो तिल कंप्लीटली लाइट नहीं हो जाते या कंप्लीटली खत्म नहीं हो जाते। दूसरा, जिन लोगों को कॉन्स्टिपेशन रहती है वो लोग भी कुछ टाइम के बाद इशू फेस करना स्टार्ट करते हैं, तो आपको अपनी कॉन्स्टिपेशन पे प्रॉपर ट्रीटमेंट करवाना है, प्रॉपर उसको जो है ठीक करना है। अगर कॉन्स्टिपेशन रहेगी ना तब भी, क्योंकि कुछ भी खा रहे हो एब्जॉर्प्शन नहीं है, तो वो पित्त खराब होगा ही होगा, या तो बिल्कुल ही मंद हो जाएगा या तो बिल्कुल ही तीक्ष्ण हो जाएगा, और दोनों ही चीजें खराब है। क्योंकि मैंने बोला जब तक आपके दोष सम अवस्था में है, इक्विलिब्रियम मेंटेन कर रहे हैं, तभी तक वो सही है। तो आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है। और पानी जो है कभी भी दो तीन गिलास एक बार गटक के नहीं पीना है, सिप सिप करके पीना है। जब हम खड़े होके एकदम से पानी पीते हैं तो वो हमारी अग्नि को बहुत ज़्यादा मंद कर देता है। अग्नि मंद होती है तो डेफिनेटली हमारा पूरा सिस्टम जो है वो खराब हो जाता है। ये हो गया पहला स्टेप। दूसरा, बेकिंग सोडा। जी हाँ, बेकिंग सोडा क्या होता है, वो एक तरह से क्षार है, तीक्ष्ण है। हम खाने में बनाते हैं तो वो केक को इतने से इतना फुला देता है, ठीक है। सिमिलर वे में वो हमारे तिल पे काम करता है। आपको क्या करना है, कैस्टर ऑयल लेना है और उसमें थोड़ा सा बेकिंग सोडा ऐड करना है, उसे मिक्स करना है। लेकिन बेकिंग सोडा आप इधर उधर लग जाए तो वो हल्का सा बर्न का निशान रखेगा जो कुछ टाइम में चला जाएगा। आपको प्रॉपरली टूथपिक से लेके अपने तिल के ऊपर ही लगाना है। वो उसे हल्का हल्का जलाना स्टार्ट करेगा और उस लेयर को वहां से निकाल देगा, वो पील कर देगा। वहां पे कुछ टाइम के लिए हल्का सा ब्लैक निशान रहेगा जो 10 से 15 दिन में अपने आप चला जाएगा। इस रेमेडी से भी आपकी skin किसी भी तरह से खराब नहीं होगी, लेकिन उचित मात्रा में उचित तरीके से इस्तेमाल करना। ऐसा नहीं है कि कुछ भी लगा लो फिर आप बोलो मैम ऐसा हो गया ऐसा हो गया, तो हम रिस्पॉन्सिबल नहीं हैं। उसी एरिया पे लगाना है। मानो आप जो है, आपको कितना चाहिए, आप 4 बूंद जो है कैस्टर ऑयल के लो, ठीक है, और उसमें आप एक चुटकी बेकिंग सोडा डालो जिससे वो थिक पेस्ट बन जाए। जब वो थिक पेस्ट बन जाएगा तो आपको जो है टूथपिक लेनी है, टूथपिक से आपको वहां पे लगाना है, ठीक है। सिमिलर प्रोसेस है कि आपको जो है दिन में 4 से 5 बार उसे प्रॉपरली अपने mole पे लगाना है, तब जाके आपको रिजल्ट दिखना जो है स्टार्ट होगा, इमीडिएट रिजल्ट नहीं दिखेगा। हमें क्या होता है, हमें हर चीज इंस्टेंट चाहिए और इंस्टेंट की कोई भी परिभाषा नहीं है, चाहे वो होम रेमेडी है चाहे वो ट्रीटमेंट है। अपने लिवर को स्ट्रांग करिए, अपने मेटाबॉलिज्म को स्ट्रांग करिए। बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने लेजर भी करवाया, कुछ लोगों को बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है, लेकिन कुछ का कुछ टाइम के लिए ठीक होता है, लेकिन आसपास के एरिया में बहुत जल्दी और तिल आना स्टार्ट हो जाते हैं। तो वहां पे हम क्या करें, तो बेस्ट है सस्ता और टिकाऊ उपाय जिसमें हार्डली 1 रुपया भी कॉस्ट नहीं जा रही है। आपको बस एक बार कैस्टर ऑयल खरीदना है और वो सालों चल जाएगा आपका। जब तक जब आपको लाइट होना दिखे आप कंटिन्यू करते रहिए। हो सकता है 6 महीने लगे, हो सकता है 1 साल लगे, लेकिन हजारों रुपए खर्च करने से बेहतर है कि आपको एक बार उसका प्रॉपर समाधान मिला।
तो ये सिंपल से दो उपाय थे जिन्हें आपको लाइफ का हिस्सा बनाना है। आप ऐसे भी कर सकते हैं कि एक दिन आप कैस्टर ऑयल और एक दिन कैस्टर ऑयल और बेकिंग सोडा मिक्स करके लगा सकते हैं, वो आप पे डिपेंड करता है। और मैंने कहा ना दोनों ही उपाय जो हैं वो परफेक्ट हैं, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देने वाले हैं। लेकिन उसके बाद जो निशान बनेंगे वो जाने में वक्त लेंगे 10 से 15 दिन, और उसके बाद जो आपकी नॉर्मल skin है आप उसे दोबारा से रीगेन कर लोगे। मैं बताती हूँ, मैंने इस पे तो कभी नहीं किया, ये तो कुछ टाइम के बाद उभरा था, लेकिन यहाँ मेरे छोटे-छोटे दो तिल थे जिन्हें बचपन में मम्मी लगाते थे उस पे तेल, तो वो लाइट हो गए। वो लाइट है तो मुझे कोई दिक्कत नहीं करते, मैंने उस पर दोबारा कुछ नहीं किया, I am very satisfied. तो आप भी उसे इतना लाइट कर सकते हो कि जो दूर से काले चमकते हैं वो चीज़ नहीं दिखेगी। तो इससे बेस्ट चीज़ क्या हो सकती है। तो बस अगर आप हमारे चैनल पे बिल्कुल नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है, प्यारा सा कमेंट, लेकिन मेरी बात याद रखनी है, अगर डाइजेशन कमज़ोर है, कब्ज रहती है, गैस बनती है, एसिडिटी बनती है, तो प्रॉपर ट्रीटमेंट लेना है। और अगर आप किसी भी समस्या से परेशान हैं, आपके चेहरे पे तिल बहुत है, तो आप ब्लड प्यूरिफायर स्टार्ट करिए और वो आप हमारे यहाँ से भी ऑर्डर कर सकते हो, जो तिल को कम करने में मदद करेंगे, बहुत अच्छे से हेल्प करेंगे। बहुत सारे पेशेंट को बहुत अच्छा रिजल्ट मिला है और उसकी कॉस्टिंग भी ऐसा नहीं है यार, 1 मंथ की जो कॉस्टिंग है आपकी ब्लड प्यूरिफायर की वो 2000 रुपीज़ है जस्ट। तो आप उसे ऑर्डर करने के लिए इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। आप लोगों ने upasana ki duniya को बहुत प्यार दिया है। अगर आप झाइयों से परेशान हैं, dark circle, pimple, acne, open pore, scar mark, तो आप उसे पूरी तरह से आयुर्वेदिक माध्यम से बिना साइड इफेक्ट के ठीक कर सकते हैं। जाते जाते एक लास्ट रिक्वेस्ट है, प्लीज आप वीडियो को लाइक करिए और अगर हेल्पफुल लगे तो वीडियो को शेयर करिए। और इन मैम की जर्नी आप जरूर सुनना कि कैसे इन्होंने अपनी बीमारी को आयुर्वेदिक माध्यम से इतने कम समय में बिल्कुल ठीक किया है। आप लोगों ने upasana ki duniya को बहुत प्यार दिया है, आगे भी इसी तरह से देते रहें। upasana ki duniya को बहुत सारा प्यार देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
आपका क्या नाम है?
कोमल।
कोमल। तो कोमल, हम ना रिव्यूज़ ले रहे हैं क्योंकि ये एज अ फीडबैक वर्क करता है हमारे लिए भी, और भी बहुत से लोग देख रहे हैं ऑनलाइन और उनको ना कई बार ऐसा होता है विश्वास नहीं होता कि नहीं ऐसा ये नहीं होता, क्योंकि आपने भी देखा होगा आज के टाइम में क्या कि एक फेक रिव्यूज़ डलवाने बहुत ईजी हैं।
हाँ जी। बिल्कुल।
तो इसलिए हम इन रिव्यूज़ को अ, ले रहे हैं ताकि ना जो भी लोग देख रहे हैं ना ऑनलाइन उनके लिए वो as a real time work करें।
रियल टाइम।
ठीक है, तो आपको कितने मंथ हो गए मेडिसिन लेते हुए?
मेरे को वन ईयर हो गया है।
वन ईयर हो गया। और आपकी जो प्रॉब्लम थी वो कितना परसेंट ठीक हो गई?
मेरे को ना एक्चुअली थायराइड था, तो फिर मैं मेडिसिन्स लेती थी हंड्रेड एम जी, तो फिर उससे मेरे को यही होता था माइंड में कि ये कब तक चलेंगी, लाइफ टाइम चलेंगी, कैसे चलेंगी।
थायराइड था, ओके। हाँ। हम्म। हाँ हाँ हाँ।
तो फिर मैंने मैम से कांटेक्ट किया, तो फिर मैम ने बताया कि ये लाइफ टाइम की ऐसी कोई ज़रूरत नहीं है, अ, वेद आयुर्वेदा में सब कुछ हो सकता है, पॉसिबल है।
हाँ जी। हम्म हम्म।
तो फिर मैंने यहाँ से मेडिसिन्स लेनी स्टार्ट करी तो उसमें मेरे को बॉडी में अपनी में चेंजेस नज़र आए।
हम्म हम्म। अच्छा कितने साल से था आपको?
मेरे को लास्ट थ्री इयर्स लगा लो।
लास्ट थ्री इयर्स लगा लो ठीक है।
हाँ जी हाँ।
और अब आपको कितने परसेंट रिलीफ है?
मेरे को बॉडी में तो बहुत ज़्यादा चेंजेस है लेकिन अभी रिपोर्ट में है थोड़ा वो हो जाएगा टाइम के अकॉर्डिंग भी।
हाँ। लेकिन अभी आपको अपने अंदर चेंजेस नज़र आ रहे हैं बॉडी में धीरे धीरे।
हाँ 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 वही पॉजिटिविटी है।
अच्छा आपने जब से ये मेडिसिन लेनी शुरू की तो क्या आपने जो अंग्रेजी दवाइयाँ ले रहे थे क्या आपने वो बंद कर दी?
नहीं वो साथ साथ चल रही है अभी मतलब उनकी डोज कम हुई है लेकिन एकदम से हम उनको स्टॉप नहीं कर सकते ना।
हम्म। हाँ तो उसकी अब पहले के कंपैरेटिवली डोज कम होती जा रही है।
अब डोज कम हो चुकी है उसकी हाँ।
ठीक है। और आपने जब मेडिसिन वगैरह ली तो क्या आपको एक परसेंट भी लगा कि इनका कोई साइड इफ़ेक्ट है या कुछ भी आपको ऐसा फील हुआ?
नहीं ये चीज़ तो मैम ने पहले ही क्लियर कर दी थी कि कैसे क्या होगा।
अच्छा कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है आपको।
कोई साइड इफेक्ट नहीं है इसका।
ठीक है।
हाँ।
और जैसे आपने हमारे बारे में कहाँ से सुना?
मैंने ब्लॉग से ही पता।
ब्लॉग से ब्लॉग से पता चला, ठीक है। और अभी आपने मतलब वैसे आप अगर मैं परसेंटेज में बात करूँ तो पिछले एक साल में आपको कितने परसेंट आपको रिलीफ फील हो रहा है?
हाँ जी। एटी परसेंट।
एट्टी परसेंट आपको रिलीफ फील हो रहा है।
हाँ जी।
अच्छा एक लास्ट क्वेश्चन कि बहुत से लोग ये सवाल करते हैं कि आयुर्वेदा स्लो वर्क करता है कंपेयर टू जो हमारी अंग्रेजी दवाइयाँ होती हैं, या फिर लोग ये बोलते हैं कि मेडिसिन्स बहुत एक्सपेंसिव है, तो इस पे आपका क्या ओपिनियन होगा?
ये स्लो वर्क तो नहीं करता है ये सही वर्क करता है लेकिन जो नॉर्मल मेडिसिन होती है वो जल्दी फास्ट वो करती है लेकिन दोबारा फिर हमारी जो बीमारी वो बहुत ज़्यादा हाँ बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है।
अच्छा। बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है क्योंकि वो उसको सप्रेस कर देती हैं कुछ टाइम के लिए, फिर एकदम से वो फिर से हिट कर देता है।
हाँ फिर एकदम से हाँ फिर से हिट कर देता है वो।
अच्छा और वो जो एक्सपेंसिव वाला पार्ट है उस पर आपका क्या टेक है?
नहीं मेरे को तो नहीं लगता। वो ही है तुम थोड़ा थोड़ा करके दोगे पहले फिर एकदम से जाना पड़ेगा इससे अच्छा स्लो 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 सही बेस्ट रहेगा।
हाँ। चलिए ठीक है ठीक है। Thank you so much thank you so much.